अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आपको शर्ट की fitting लगाना सिखाऊंगी और इसके gum saleevs लगाएंगे हम। आज मैं आपको इसका आसान तरीका बताऊंगी। जो हमारी नाप वाली शर्ट है, इसको हमने इसके ऊपर रख लेना है। ऐसे इसको हम अच्छे से सेट करके रख लेंगे। होल को भी हमने ऐसे बराबर कर लेना है। इसके बराबर ही हमने ऐसे मार्क कर लेना है। जो हमारी फिटिंग है इसके बराबर ही हम मार्क कर लेंगे। इधर हमारे चौक आएंगे। अब हम शर्ट को उठा देंगे। सेम इसी तरह हमने दूसरी तरफ भी मार्क करना है। ऐसे fitting लगाना बहुत ही आसान है। जिन्हें fitting लगाना मुश्किल लगती है, मैं उनके लिए बहुत ही आसान तरीका बताने लगी हूँ। ऐसे हम इसको रखेंगे। इसकी सेम दूसरी साइड पर भी हम वैसे ही गुलाई में fitting की मार्किंग करेंगे। अब हम fitting की सिलाई लगाएंगे। ये मैंने शर्ट को ऐसे रख लिया है। इसे हम पहले बराबर करेंगे। जो हमने मार्क किया है इसके ऊपर ही हम इसे स्टिच करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, बेल का बटन प्रेस कर लें ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। इधर हम सिलाई रोक लेंगे। अब हम सेम इसी तरह इस तरफ भी सिलाई लगाएंगे। ऐसे हम इसे बराबर कर लेंगे। थोड़ा सा भी शर्ट आगे पीछे होगी तो हमारी एक साइड की तरफ जाएगी, इसलिए हम इसे पहले अच्छे से बराबर कर लेंगे। ऐसे बराबर करके हमने इधर से सिलाई को शुरू करना है। पहले हमने सिलाई को पक्का कर लेना है। जो हमने निशान लगाया उस निशान के ऊपर ही हम इसे स्टिच कर लेंगे। इधर से भी हम सिलाई को पक्का कर लेंगे। अब हम शर्ट के saleevs लगाएंगे। Sleeves को मैंने सेम उसी शर्ट के नाप के बराबर ही मैंने इसे स्टिच कर लिया है। इसका कंधा मैंने इस आर्म होल के बराबर ही लिया है। अब हम इसके saleevs attach करेंगे। शर्ट को हमने पहले इसे उल्टा कर लेना है। ऐसे उल्टा करके हम इसके अंदर स्लीव लगाएंगे। स्लीव को हम सीधा ही रखेंगे। ऐसे रख के हमने स्लीव को इसके अंदर फिक्स कर देना है।
अब हमने ये दोनों सिलाइयों को आमने सामने रखना है और ये वाले जो हमारे फैब्रिक है, इसको हमने आगे की तरफ़ रखना है। आगे की तरफ़ हमने इसको इसलिए रखना है ताकि हमारी शर्ट पीछे की तरफ़ ना जाए। अब हम इसको ऐसे रख के स्टिच कर लेंगे। जो हमारा शोल्डर से फैब्रिक है, इसे भी हम आगे की तरफ़ करेंगे। ऐसे हम सारे स्लीव्स को स्टिच कर लेंगे। अब हम दूसरा स्लीव लगाएँगे। इसको भी हमने सेम उसी तरह लगाना है। ऐसे हम स्लीव को शर्ट के अंदर रखेंगे। ऐसे रख के हमने सेम उसी तरह इसे भी रख के स्टिच कर लेना है। इसका भी हमने फैब्रिक आगे की तरफ़ रखना है। स्लीव का फैब्रिक और शर्ट का फैब्रिक हमने आगे की तरफ़ ही रखना है। ऐसे रख के हम इसे स्टिच कर लेंगे। ये देखिए फिटिंग की सिलाई मेरी लग के रेडी है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएँ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।